स्वागत है दोस्तों आप सभी का आज के इस लाइव सेशन में। आज हम देखेंगे class 11 है हमारी और सब्जेक्ट है आपका history का। तो इससे संबंधित जो आपका एनुअल का एग्जाम होने वाला है, यानी कि जो term 2 का एग्जाम होगा, उसी से संबंधित एक इंपॉर्टेंट जो question paper है, ठीक है, उसे हम डिस्कस करेंगे। देखो हिंदी में मैं आपको question paper का सॉल्यूशन दिखा दूंगा, साथ ही साथ अच्छे समझा भी दूंगा, और जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं वो उनके लिए मैं सेंटेंस फॉर्मेशन जो है, जो आंसर है वो आपको दिखा दूंगा, आप देख लीजिएगा, ठीक है। शुरुआत करते हैं आपके question paper की। तो बात करें अगर आपके पैटर्न की, तो टाइमिंग 2 घंटे की है, मैक्सिमम मार्क्स आपके 40 हैं, नंबर ऑफ सेक्शंस आपके 4 होंगे। पहले सेक्शन में आपके 3 मार्क्स के 4 क्वेश्चन होंगे और न-, दूसरे सेक्शन में आपके 6 मार्क्स के 3 क्वेश्चन होंगे, तीसरे सेक्शन में आपके 2 क्वेश्चन होंगे केस बेस्ड, और जो फोर्थ सेक्शन है इसमें क्वेश्चन नंबर 10 होगा मैप बेस्ड, जो कि 2 मार्क्स का आएगा, ठीक है। शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। तो सबसे पहले आता है हमारा section number A. Section number A, A में देखो क्या पूछा गया है यहाँ पे, अब 12 अंक के प्रश्न है बेसिकली। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, इसको नीचे लेके आते हैं। हाँ देखो एक सेकेंड, हाँ क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि ब्रह्मांड के प्रति कॉपरनिकस के सूर्य केंद्रित सौरमंडलीय सिद्धांत और ईसाइयों के विश्वास में क्या अंतर है। यानी कि ब्रह्मांड को लेकर जो कॉपरनिकस है और जो ईसाई हैं इनके विश्वास में क्या अंतर है। तो देखो ब्रह्मांड के प्रति सबसे पहले ईसाइयों, ईसाइयों के बारे में क्या धारणा है। तो ईसाई मानते हैं कि मनुष्य जो है वो पापी है और पृथ्वी पापों से भरी हुई है, और इन्हीं पापों की अधिकता के कारण वह स्थिर है, जिसकी वजह से पृथ्वी जो है ब्रह्मांड के बीच में स्थित है, जिसके चारों ओर खगोलीय ग्रह घूम रहे हैं। यानी कि ये अगर हमारा ब्रह्मांड है तो पृथ्वी हमारी इसके बीच में स्थित है, केंद्र है, और जितने भी ये छोटे-छोटे खगोलीय ग्रह हैं वो पृथ्वी का चक्कर लगा रहे हैं, ठीक है। चलो ये तो ईसाइयों के, अ, विश्वास हो गया। अच्छा एक चीज, ईसाई जो थे वो स्वर्ग और पृथ्वी इसके बारे में भी विश्वास रखते थे, ठीक है, तो ये चीज भी याद रखिएगा। अब देखो जो, अ, ब्रह्मांड के प्रति कॉपरनिकस थे, इनका क्या कह-, इनका क्या कहना था। तो इनका कहना कुछ इस तरीके से था कि पृथ्वी जो है वो ब्रह्मांड के बीच में स्थित नहीं है, यानी कि उन्होंने इसके जो सिद्धांत थे इसको नकार दिया। उन्होंने कहा कि पृथ्वी समेत जितने भी ग्रह हैं वो किसका लगाते हैं चक्कर, सूर्य का, ठीक है। खगोल शास्त्री जोहानिस केपलर, गैलीलियो, इन्होंने अपने लेखों के द्वारा स्वर्ग और पृथ्वी के बीच का जो रास्ता है उसके अंतर को समाप्त कर दिया, यानी कि ना कोई स्वर्ग है, मतलब स्वर्ग और पृथ्वी का कोई ऐसा, अ, संबंध नहीं है इस तरीके से। उसके बाद केपलर ने अपने ग्रंथ कॉस्मोग्राफिकल मिस्ट्री में इनका जो सिद्धांत था सूर्य केंद्रित सिद्धांत, इसको और भी लोकप्रिय बनाया, जिसकी वजह से ये सिद्ध हुआ कि जो, अ, जितने भी ग्रह हैं, पृथ्वी ग्रह, अन्य जो ग्रह हैं, वो सूर्य के तरफ, अ, दीर्घ वृत्ताकार मार्ग में परिक्रमा करते हैं। तो इस तरीके से आप इसका आंसर लिख देंगे। तो आपको समझ में आ गया क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। अब इसी को आपको इंग्लिश में देखना है तो देख सकते हैं, explain the difference between Copernicus holistic solar system theory and Christian beliefs about the यूनिवर्स। तो सबसे पहले क्रिश्चियन का क्या है, उसके बाद कॉपरनिकस का क्या विश्वास है, ये चीज आप यहाँ पे इजीली एक्सप्लेन कर देंगे। सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। सेकंड है, यहाँ पे देख सकते हैं, भाप की शक्ति के विभिन्न क्षेत्रों में व्यापक रूप से प्रयोग होने लगा था, सविस्तार विवेचना कीजिए। यानी कि भाप की जो शक्ति थी इसका विभिन्न क्षेत्रों में अधिक उपयोग होने लगा था, कैसे? तो देखते हैं भाई कैसे होने लगा था। देखो छह पॉइंट आपको समझाऊंगा यहाँ पे अच्छे तरीके से। तो सबसे पहले एक लाइन लिख देंगे कि भाप की शक्ति का विभिन्न क्षेत्रों में व्यापक रूप से उपयोग। तो सबसे पहले इसका उपयोग कहाँ हुआ था? खनन उद्योगों में, ठीक है। कैसे हुआ था? क्योंकि भाप की जो शक्ति है वो उच्च तापमान पर दबाव यानी कि प्रेशर जो है वो रिलीज कर सकती थी, जिसकी वजह से मशीनें जो थी उन्हें ऊर्जा मिलती थी और वो चल सकती थी। भाप की शक्ति जो थी वो ऊर्जा का एकमात्र ऐसा स्रोत थी जो मशीनरी बनाने के लिए काफी भरोसेमंद भी था और कम खर्चीला भी हुआ करता था। अब देखो फोर्थ में कुछ इन्वेंशंस हुए थे, ये जो पांच है इनमें इन्वेंशन हुए थे उसके बारे में बताएंगे। तो थॉमस सेवरी ने सोलह सौ अट्ठानवे माइनस फ्रेंड यानी कि खनक मित्र और थॉमस न्यूकॉमेन ने सत्रह सौ बारह में एक भाप का इंजन बनाया जो कि असफल हो गया, ठीक है। उसके बाद सफल इंजन किसके द्वारा बनाया गया? तो सफल भाप का जो इंजन था वो जेम्स वाट के द्वारा बनाया गया था। किसके द्वारा? जेम्स वाट के द्वारा। इनका, इनके द्वारा जो भाप का इंजन बनाया गया था वो एक तरीके से चालक के रूप में काम करता था, ठीक है, जिससे जो मशीनें थी उनको ऊर्जा मिलती थी और मशीनें चलने लगती थी। ये जो था वो अन्य इंजनों के मुकाबले काफी शक्तिशाली था और इसका इस्तेमाल अधिक रूप से किया जाने लगा था। अठारहवीं सदी के अंत तक वाट के भाप के इंजन यानी कि जेम्स वाट का जो भाप का इंजन था उसने द्रव से चलने वाले जो इंजन थे उनका स्थान ले लिया था, ठीक है। तो ये पॉइंट जो है वो आप यहाँ पे अच्छे तरीके से क्लियर करेंगे एंड आई होप कि आप सभी को अच्छे अच्छे से सारे पॉइंट यहाँ पे क्लियर हो भी गए होंगे, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं अगला। अब मतलब कि इसमें देखो एक क्वेश्चन नंबर सेकंड जो होगा इसमें आपका एक अथवा भी आएगा। अब अथवा क्या है देख लेते हैं यहाँ पे। अथवा है, देख सकते हैं लिखा हुआ है कि ब्रिटेन सत्रह सौ तिरानवे से अठारह सौ पंद्रह तक कई युद्धों में लिप्त रहा, ठीक है। इसका ब्रिटेन के उद्योगों पर क्या प्रभाव पड़ा, यानी कि जब ये युद्ध में लगा रहा तो इसकी वजह से इसके उद्योगों पर क्या क्या प्रभाव पड़ा उसके बारे में लिखना है। तो देखते हैं भाई यहाँ पे पहला पॉइंट क्या है हमारा कि जो इसने पूंजी अपने देश के लिए निवेश के लिए ली हुई थी, उधार ली हुई थी कि हम देश का विकास करेंगे उसके लिए, तो उसने वो सारी पूंजी किसमें लगा दी, युद्ध में लगा दी। यहाँ तक कि युद्ध का खर्चा इतना ज्यादा हो गया था कि उसने 35% जो थी वो लोगों की आमदनियों से कर वसूलना शुरू कर दिया था, जिसकी वजह से देश की जो अर्थव्यवस्था थी वो चरमरा गई। साथ ही साथ जो लोग कामगार थे, जो श्रमिक थे, उनको कारखानों से, खेतों से निकाल कर कहाँ पे भर्ती करने लगे थे, सेना में। क्यों? क्योंकि उन्हें तो युद्ध करना था भाई।
उसके बाद जब देखो कामगार चले गए, श्रमिक चले गए, खेतों से किसान चले जाएंगे, तो सिंपल सी बात है जो खाद्यान्न होगा उसमें तो वृद्धि हो ही जाएगी, और वृद्धि होगी तो गरीबों के पास इतना पैसा नहीं होगा जो खाने के लिए वो पैसा खरीद सके। अब जो मजदूर मजदूर थे वो उद्योग धंधों, कारखानों के बंद होने की वजह से बेरोजगारी के कारण, भुखमरी के कारण मरने लगे। इस तरीके से नेपोलियन ने एक नीति अपनाई, नाकाबंदी की नीति, और जब ये नीति अपनाई तो जो ब्रिटेन था उसका यूरोप के साथ जो व्यापारिक व्यापार था वो अवरुद्ध हो गया। इससे ब्रिटेन से निर्यात होने वाला जितना भी लक्ष्य था वो किसके पास चला गया, अन्य व्यापारियों के पास में। ठीक है, इंग्लैंड में जब खाद्यान्न ही नहीं बचा तो सिंपल सी बात है रोटी, मांस इसकी कीमतें आसमान छू रही थी, और साथ ही साथ इंग्लैंड की जो मुद्रा थी उसका भी अवमूल्यन हो चुका था। तो ये कुछ प्रभाव थे ब्रिटेन के जब ये युद्ध में लगा रहा था। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका ये रहा, और जो अथवा वाला क्वेश्चन है वो आपका यहाँ पे है। तो I hope सारी चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। बच्चों आप लाइव कमेंट में या फिर कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, लाइव चैट में भी, कि यस सर हमें सारी चीजें अच्छे समझ में आ रही हैं। इंग्लिश में देखना चाहें तो the power of steam begin to be widely used in various fields, discuss in detail. देख सकते हैं ये सभी पॉइंट्स आप यहाँ पे डिस्कस करेंगे, समझ गए। अब देखो सेकंड क्या है कि Britain was involved in several wars from 1793 to 1815, what effect did this have on British industries. ठीक है, अब इसका जो आंसर है वो आप यहाँ पे अच्छे से लिख लेंगे। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला है सन 1970 के दशक में आई बदलाव की लहरों के कारण ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों के जीवन पर प्रभाव का वर्णन कीजिए। यानी कि 1970 में ऑस्ट्रेलिया के जो मूल निवासी थे उनमें जो एक बदलाव की लहर आई थी उसका क्या मतलब है। तो देखते हैं सभी पॉइंट यहाँ पे लिखे हुए हैं। तो आ, पहला पॉइंट क्या लिखेंगे हम यहाँ पे कि ऑस्ट्रेलिया के जो मूल निवासी थे लोगों को उनको एक नए रूप में समझने की एक चाहत जागने लगी। कैसे? उन्होंने क्या किया, मूल निवासी जो थे उन्हें उनकी जमीन के संबंध में आदर से देखा जाने लगा, उन्हें उनकी जमीनें दी, दी जाने लगी। साथ ही साथ जो मूल निवासी थे उनकी संस्कृति को, जो उनके समुदाय थे उनको एक तरीके से आदर के साथ में देखा जाने लगा। मूल निवासी जो थे इन्होंने अपना इतिहास लिखना भी शुरू कर दिया। मूल निवासी की धरोहर जैसे कि कथाएं, कपड़ा साजी, चित्रकारी, हस्तशिल्प, इन सभी को सराहा जाने लगा, उन्हें एक म्यूजियम में रखा जाने लगा। प्रकृति जलवायु को समझने की उनकी जो पद्धति थी, यानी कि वो प्रकृति को कैसे समझते थे, जलवायु को कैसे समझते थे, इन सभी की एक जो पद्धति थी लोग उसे भी समझने लगे। उनकी जो संस्कृति थी उसका अध्ययन करने के लिए कई सारे विश्वविद्यालय खोले गए, संग्रहालय में उनकी जो कलाकृतियां थी उनको जगह दी गई। तो इस तरीके से 1970 में जो ऑस्ट्रेलिया के मूलवासी थे उन पर उन पर ये जो बदलाव की लहर आई थी उस पर उसका क्या प्रभाव पड़ा, वो सारे पॉइंट्स आप यहाँ पे इजीली लिख देंगे। ठीक है, समझ में आ गया आप सभी को क्वेश्चन नंबर थर्ड आसानी तरीके से। आप देखो इसका इंग्लिश में तो describe the impact of the waves of change in 1970s on the lives of the indigenous people of Australia. तो क्या क्या वो चेंजेस थे जब वेव आई, तो वो सारे आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर क्या है। फोर है हमारा, जापान की हार के बावजूद एक वैश्विक आर्थिक शक्ति के रूप में उसकी वापसी हुई, वर्णन कीजिए। यानी कि जापान जो था जब युद्ध में लगा रहा तो उसके बाद जब इसकी हार हो गई फिर भी ये एक वैश्विक आर्थिक शक्ति के रूप में कैसे वापसी हुई, इसकी कैसे इसने पुनरुद्धार किया, ये समझाना है। तो देखो जब इसकी एक भयंकर हार हुई तो उसके बाद भी इसकी जो अर्थव्यवस्था का तेजी से निर्माण हुआ उसे हम एक युद्धोत्तर चमत्कार कहते हैं। यानी कि युद्ध के बाद कोई भी अर्थव्यवस्था क्या होनी चाहिए, सिंपल सा कि वो खराब हो, हो जानी चाहिए, कमजोर होनी चाहिए, लेकिन ये अर्थव्यवस्था काफी तेजी से बढ़ी, ठीक है, जो कि इसके इतिहास से संबंधित है इस तरीके से। अब देखो हम कैसे कह सकते हैं कैसे बढ़ी थी, तो ये सभी पॉइंट्स आप लिखेंगे यहाँ पे। अब कौन कौन से पॉइंट्स है उसे समझिए। तो देखो सबसे पहले आया कृषि सुधार, व्यापारिक संगठनों का पुनर्गठन किया गया, साथ ही साथ जो जापानी अर्थव्यवस्था थी उसमें जितनी भी बड़ी बड़ी एकाधिकार कंपनियां थी उनके एकाधिकार को खत्म कर दिया गया। यानी कि देखो क्या किया इन्होंने, सबसे पहले तो जो भी बड़े बड़े संगठन थे, ठीक, व्यापारिक संगठन, उनका पुनर्गठन किया। साथ ही साथ जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियां थी जिन्होंने व्यापार पे एकाधिकार कर रखा था उनके एकाधिकार को खत्म कर दिया गया। राजनीतिक पार्टियों को इस यहाँ पे पुनर्जीवित किया गया और जंग के बाद यानी कि लड़ाई के बाद, युद्ध के बाद 1946 में इन्होंने पहली बार चुनाव करवाए और इस चुनाव में सबसे बड़ी बात जो थी वो थी कि महिलाओं को भी इन्होंने मतदान करने का मौका दिया, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आप समझ गए यहाँ पे। थर्ड पॉइंट क्या है कि संविधान जो था उसे एक औपचारिक रूप से इसी टाइम जो है वो गणतांत्रिक रूप दिया गया था। सरकार हो गई, नौकरशाही, उद्योगपति, यानी कि सरकार के बीच में, नौकरशाहियों के बीच में और जो उद्योगपति थे इनके बीच में एक अच्छा और एक करीबी रिश्ता कायम किया गया। जब जापान का कोरिया और वियतनाम के साथ में युद्ध चल रहा था, जिसकी वजह से अर्थव्यवस्था खराब हो रही थी, कमजोर हो रही थी, तब अमेरिका ने इसे समर्थन दिया। अब देखो 1964 के दो पॉइंट याद रखेंगे क्या, एक तो ओलंपिक खेल हुए थे इससे, और दूसरा कि बुलेट ट्रेन जो थी जो कि 200 मील प्रति घंटे चल सकती थी, उस बुलेट ट्रेन को उन्होंने निर्माण कर दिया था। 1990 तक पर्यावरण से संबंधित जितने भी कठोरतम नियम थे वो इन्होंने अमल में लाए, ठीक है। ये समझ में आ गया आप सभी को। अब देखो एक डाउट जो है वो बहुत सारे बच्चों को होगा, सर कि आप यहाँ पे आपने ये आठ पॉइंट समझाए हैं, ठीक है, अब तीन मार्क्स में हम कितने लिखेंगे, आपने तो आठ समझा दिए हैं, यानी कि हमारा आठ मार्क्स का बन गया, छह मार्क्स का बन गया। नहीं, ऐसा नहीं। देखो मैं आपको जो भी ये समझा रहा हूँ, ठीक है, अगर ये आठ मार्क्स में भी आ जाएगा, अगर आप ये पूरा लिख के आ जाओगे तो भी आपको पूरे आठ या फिर छह मार्क्स का जो भी आता है आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन होगा। अगर यही क्वेश्चन आपका तीन या चार मार्क्स में आ जाएगा तो इसमें से आप मिनिमम से एक दो तीन चार पांच, मिनिमम आप चार से पांच पॉइंट जरूर लिखिएगा, ठीक है। यानी कि जितना मैं आपको बता रहा हूँ जितने मार्क्स के लिए, उसमें से अगर आप सिक्सटी से सेवेंटी भी याद कर लेते हैं तो आपके मार्क्स नहीं कटेंगे, याद रखिएगा, ठीक है। फोर्थ आपका कंप्लीट हो गया। अब इसी चीज को आपको इंग्लिश में समझ लीजिए कैसे कि how did Japan return as a global economic power despite it demerits.
तो इसे किस तरीके से आप डिस्क्राइब करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं। गाइस देखो, इंग्लिश मीडियम के जो बच्चे हैं, मैं उन्हें आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज कर सकता हूँ कि आपके लिए जो सेंटेंस फॉर्मेशन है क्वेश्चन की वो यहाँ पे दिखा सकता हूँ और आप जो है वीडियो को पॉज करके इन सभी को पढ़ सकते हैं। ठीक है, समझ में आ गया आप सभी को। तो इस तरीके से सेक्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे खत्म हो जाता है। अब बात करते हैं सेक्शन नंबर बी की। तो सेक्शन नंबर बी देखिए हमारे यहाँ से स्टार्ट हो गया है सेक्शन। इसमें सबसे पहला देखो अच्छे मार्क्स के तीन क्वेश्चन हमारे यहाँ पे होने वाले सेक्शन नंबर बी। देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि सत्रहवीं सदी के यूरोपीय लोगों के लिए दुनिया कैसे अलग दिखाई, यानी कि सत्रहवीं सदी के जो लोग थे उन्हें दुनिया कैसे अलग दिखाई दी, समझाइए। तो देखो इसमें कुछ मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देता हूँ, फिर आप उन्हें एक्सप्लेन करेंगे कैसे। सबसे पहले देखो यहाँ पे आप बताओगे रोमन संस्कृति के बारे में, मध्य युग का एक सिद्धांत था उसके बारे में, नौ संचालन और चुंबकीय कंपास जो था जब इसका आविष्कार हो गया उसके बारे में, फिर इस्लाम का विस्तार हुआ, मंगोलों की जीत हुई, इसके बारे में बताएंगे। तो ऐसे करके आप एक दो पॉइंट और यहाँ पे समझाएंगे। अब मैं आपको सारे पॉइंट एक एक करके समझा देता हूँ। देखो सबसे पहले हम क्या समझेंगे, रोमन संस्कृति के बारे में। देखो सारे क्वेश्चन के आंसर अच्छे समझाऊंगा आपको, बस बस शर्त ये कि आप जो है सारी चीजें अच्छे से समझिएगा। देखो सबसे पहले रोमन संस्कृति के बारे में, तो पहला पॉइंट रोमन संस्कृति। तो तकरीबन सत्रहवीं शताब्दी तक एक तरीके से कह सकते हैं बहुत सारे सांस्कृतिक परिवर्तन आए, जहां पर रोमन हो गई, यूनानिया जो हो गई, ऐसी सभ्यताएं बहुत अधिक मात्रा में जो थी वो एक तरीके से कह सकते हैं कि विकसित हो रही थी। और साथ ही साथ रोमन संस्कृति जो थी, ये देखो ये सभ्यता है और ये संस्कृति है, तो ये क्या थी, इसके पुरातात्विक साहित्यिक पुनरुद्धार के माध्यम से इस सभ्यता की बहुत सारी जो और भी नई नई बातें थी वो निकलकर सामने आ रही थी इस तरीके से। दूसरा मध्ययुग का सिद्धांत, इस सिद्धांत में आप क्या लिखेंगे, कॉपरनिकस और जो ईसाइयों का विश्वास था उसके बारे में कि पृथ्वी विश्व की धुरी है, यानी कि ये ईसाइयों की अवधारणा थी और ये धारणा एक आलोचना का प्रतिपाद्य बन गई। कॉपरनिकस, गैलीलियो और केपलर आदि वैज्ञानिकों ने यह सिद्ध कर दिया कि पृथ्वी एक बहुत बड़ा ग्रह है तथा यह 24 घंटे 24 घंटे यानी कि हर टाइम किसका चक्कर लगाता है, सूर्य का। ठीक है, अब देखो फिर क्या लिखा हमने, नौ संचालन एवं चुंबकीय कंपास। जब इसका आविष्कार हो गया तब लोग जो थे वो समुद्री यात्रा उन्होंने शुरू कर दी और इसके आविष्कार की वजह से अनेक नए नए समुद्री मार्ग, नए नए द्वीप, नए नए देश इन्होंने खोज निकाले। जैसे कि कोलंबस ने चौदह सौ बानवे में अमेरिका का अन्वेषण कर दिया, चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डी गामा जो था वो समुद्री मार्ग से भारत आया। यहाँ तक कि जो स्पेनी नाविक थे वो सोलह सौ छह में तो ताहिती एक द्वीप है वहां पे पहुंचे थे। ठीक है, तो यानी कि हर एक पॉइंट में आपको आंसर कैसे कैसे क्या क्या लिखना है वो मैं आपको यहाँ पे अच्छे तरीके से सारी चीजें समझा रहा हूँ।
उसके बाद आया इस्लाम के बारे में। तो इस्लाम के बारे में क्या आया कि इस्लाम का जैसे जैसे विस्तार हुआ, मंगोलों की जीत हुई, तो उससे एशिया और जो अफ्रीका था इसके संबंध यूरोप के साथ में काफी अच्छे हुए। कौन से? वाणिज्यिक यानी कि व्यापारिक आधार पर। तो इस कारण उन द्वीपों व देशों की जो सांस्कृतिक, सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक जो स्तर पर जानकारियां थी वो भी हमें प्राप्त होने लगी। यानी कि देखो सिंपल से ऐसे समझो, इस्लाम, मंगोल, इनका विस्तार होने लगा। एशिया, उत्तरी अफ्रीका के संबंध यूरोप के साथ में अच्छे होने लगे। कौन से? व्यापारिक संबंध अच्छे होने लगे। इसकी वजह से जब देखो व्यापारिक संबंध अच्छे होंगे तो उस देश की संस्कृति जो है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक स्तर, इसके बारे में आपको जानकारियां मिलने लगी। वहीं दूसरी ओर जो यूरोपीय लोग थे वो क्या करते थे कि यूनानियों से भी, रोमन लोगों से, रोमन से भी, ईरान से भी, मध्य एशिया से, अरब से और चीन से, सभी देशों से ज्ञान प्राप्त करते थे और अपने जो देश है उसमें इसका इस्तेमाल करते थे। जो इतिहासकार थे उन्होंने जो जितने उनके पास साक्ष्य हैं, जितने उनके पास सबूत है, उसके अभाव के कारण उन्होंने यूरोप को एक इसके केंद्र में रखा, ठीक है। साथ ही साथ मानव ने अपने ज्ञान क्षेत्र में बहुत हद तक विकास कर लिया है। वेसेलियस ने शल्य चिकित्सा के आधार पर मानव शरीर से संबंधित तथ्यों की जानकारी प्रदान की। यानी कि वेसेलियस ये एक शल्य चिकित्सक थे, इन्होंने मतलब ये चिकित्सक थे, इन्होंने क्या किया, शल्य चिकित्सा, इसके आधार पे जो मानव शरीर है इससे संबंधित जो जानकारी थी वो हमें प्रदान की थी। तो इस तरीके से आपको ये समझ में आ गया कि पंद्रहवीं सदी के यूरोपीय लोगों को दुनिया के तरीके से अलग दिखाई दी। रोमन संस्कृति, मध्य का सिद्धांत, नौ संचालन चुंबकीय कंपास, कोलंबस और इस्लाम का विस्तार, मंगोल की जीत और ये दो पॉइंट्स, ठीक है। अब देखो अथवा में आपका क्या क्वेश्चन, अथवा में इटली तथा इस्लाम की वास्तुकला की विशेषताएं, यानी कि इटली और जो इस्लाम है इसकी क्या क्या वास्तुकला की विशेषताएं हैं उसे समझाइए, ठीक है। तो देखो पहला पॉइंट लिखेंगे कि पंद्रहवीं शताब्दी में रोम के शहर के पुनरुद्धार के साथ इतालवी जो वास्तुकला थी ये विकसित हुई और जो शाही रोमन शैली थी उसे क्या कहते थे हम, शास्त्रीय शैली। एक तरीके से जो इटली की इटली की शैली थी उसे हम कहते हैं शास्त्रीय। अब देखो शास्त्रीय वास्तुकार जो थे वो क्या करते थे, इमारतों में चित्र, मूर्ति और विभिन्न प्रकार की जो आकृतियां होती हैं उसके माध्यम से इसे बनाया करते थे। पंद्रहवीं शताब्दी में रोम नगर को अत्यंत भव्य रूप से बनाया गया था। यहाँ अनेक भवनों में, इमारतों में इसका निर्माण किया गया था। यानी कि पंद्रहवीं शताब्दी में रोम नगर जो था ये अत्यंत भव्य रूप था और ऐसे ही रोम नगर में बहुत सारे अन्य भव्य इमारतें, भव्य भवन जो थे वो बनवाए गए थे। इटली की वास्तुकला के प्रारूप जिसमें हम गिरजाघर को देखते हैं, राजमहल होते हैं और बड़े बड़े किले देखने को मिलते हैं। इसकी विशेषता क्या है, इसमें भव्य गोलाकार गुंबद होते हैं, भवनों की भीतरी सजावट होती है, गोल मेहराब दरवाजे दिखाई देते हैं इस तरीके से। अब देखो एक बार दोबारा आपको समझा देता हूँ ताकि आपके दिमाग में कोई कंफ्यूजन ना रहे। पंद्रहवीं शताब्दी में क्या हुआ कि रोम के शहर में एक नई शैली का एक तरीके से कहते हैं पुनरुद्धार हुआ, जिसे हम कहते हैं शास्त्रीय शैली। अब इस शास्त्रीय शैली में क्या जो शास्त्रीय शैली को यूज करने वाले जो लोग थे वो क्या करते थे, चित्रों के माध्यम से, मूर्ति के माध्यम से विभिन्न प्रकार के जो आकृतियां होती थी उसके माध्यम से भवनों को सुसज्जित यानी कि और अच्छा और अत्यंत भव्य बनाया करते थे, ठीक है।
अब इसके प्रारूप की बात कर लें तो इसमें गिरजाघर सम्मिलित हैं, राजमहल सम्मिलित हैं और किले सम्मिलित हैं, इस तरीके से। उसके बाद और भी कुछ इसकी विशेषता की बात कर लें तो इसमें हम देखते हैं गोलाकार गुंबद होते हैं, जो भी इसकी इमारत होती है, भवन होते हैं, उनके उनके अंदर भीतरी सजावट कैसी है वो देखने को मिलती है। गोला, गोल मेहराबदार जो दरवाजे होते हैं वो इसमें दिखाई देते हैं, इस तरीके से। समझ में आ गया आप सभी को। अब देखो यहाँ पे अगला इस्लाम, इस्लामी जो वास्तुकला है इसकी विशेषता है, तो कैसे लिखेंगे? इस्लामी वास्तुकला ने, इस्लामी जो वास्तुकला थी इसमें इमारतें, भवनें, मस्जिदों की जो सजावट थी वो किसके आधार पर होती थी? ज्यामितीय नक्शों के आधार पर, ठीक है। इटली की कैसी थी? शास्त्रीय, और इस्लाम की कैसी है? ज्यामितीय नक्शों के आधार पर। एक और है वो है पत्थर में पच्चीकारी। अब ये पच्चीकारी क्या होता है कि पत्थर के, पत्थर में एक तरीके से कह सकते हैं कि मूर्ति बनाना कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है। यहाँ पे जो धार्मिक इमारतें थी वो ज्यादातर किसके प्रतीक थी? इस्लामी वास्तुकला की, यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं कि इस्लामी वास्तुकला का सबसे अधिक उपयोग धार्मिक इमारतों में किया जाता था। उदाहरण के लिए स्पेन से लेकर मध्य एशिया तक जितनी भी मस्जिदें हुआ करती थी, यानी कि देखो स्पेन हो गया और एशिया हो गया, मध्य एशिया, यहाँ पे जितनी भी मस्जिद, उनके तीर्थ स्थल और जो मकबरे हैं वो सभी एक ही मूल डिजाइन में होते थे, जो कि इस्लामी वास्तुकला वास्तुकला की विशेषता है। कौन कौन से डिजाइन? इनमें मेहराब होते थे, इनमें गुंबद होते थे, इनमें मीनारें होती थी और खुले आंगन इसमें साफ साफ हमें दिखाई दिया करते थे। और मुसलमान ये जो और जो मुसलमान हुआ करते थे इनकी आध्यात्मिक और व्यवहारिक जरूरतों को ये व्यक्त किया किया करते थे। अब देखो कुछ यहाँ पे जैसे अभी हमने यहाँ पे क्या देखा था कि विशेषता क्या है, तो ऐसी विशेषता इसमें भी है। कैसे? इसमें गुंबद होते हैं, छोटी छोटी मीनारें होती हैं, बल्ब के आकार के होते हैं, घोड़े के खुरों के आकार के होते हैं, मेहराब होते हैं इसमें और घुमावदार खंभे होते हैं, ऊंची ऊंची मीनारें, खुले आंगन, ये सभी इसमें हमें नजर आते हैं, ठीक है। तो इस्लामी वास्तुकला की क्या विशेषताएं हो जाएंगी कि इसमें क्या होता है, इमारतें, भवनें और मस्जिद, इसकी सजावट होती है और किसके आधार पे? ज्यामितीय नक्शे और पत्थर की पच्चीकारी। सबसे बड़ी इनकी जो प्रतीक है वो है इस्लाम की जो धार्मिक इमारतें हैं इनकी, वो उदाहरण के लिए जितने भी स्पेन से लेकर मध्य एशिया तक जो मस्जिदें हैं, ठीक है, जो तीर्थ स्थल हैं, जो मकबरे, वो एक ही मूल डिजाइन, मेहराब, गुंबद, मीनार, खुले आंगन, इसी में बने हुए होते थे होते थे, ठीक है। और विशेषताओं की बात कर लें तो एक इमारत के अंदर एक भव्य जो मस्जिद है उसके अंदर गुंबद होता है, छोटी मीनार होती है, घोड़ों के खुरे के आकार के मेहराब होते हैं और घुमावदार खंभे होते हैं, इस तरीके से, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई। यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन नंबर फाइव था ये आपको समझ में आ गया दोनों के दोनों, ठीक है। ये हो गया आपका यहाँ पे इटली की वास्तुकला और ये हो गई आपकी इस्लाम की वास्तुकला कंप्लीट। अब देखो इसमें देखो इंग्लिश में question number five, how did the world look different to seventeen centuries.
seventeen century Europeans. ठीक है, अब देखो इसका आंसर आप इस तरीके से लिखेंगे, मैंने आपको दिखा दिया है, अब आप यहाँ पे सारे पॉइंट्स अच्छे से समझ सकते हैं। ठीक है, अब देखो सेकंड क्वेश्चन क्या था कि mention the features of Italian and Islamic architecture. तो सबसे पहले जो फीचर्स हैं इटालियन आर्किटेक्चर के वो लिख देंगे हम यहाँ पे, और उसके बाद जो आर्किटेक्चर कौन से फीचर्स इस्लामिक के, इस्लामिक आर्किटेक्चर के क्या फीचर्स है वो यहाँ पे हमने लिख दी इस तरीके से। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव जो था वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अब आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स। सिक्स में हमारा पहला प्रश्न है, देखिए इसमें भी अथवा है बेसिकली। तो पहला प्रश्न है, इस कथन से आप कहाँ तक सहमत हैं कि औद्योगिक क्रांति एक मिश्रित वरदान साबित हुई, यानी कि जो औद्योगिक क्रांति है वो एक मिश्रित वरदान साबित हुई है, आप ये कैसे कह सकते हैं? तो इसके आंसर में सबसे पहले आप देखेंगे औद्योगिक क्रांति का मतलब क्या है। तो ब्रिटेन में 1780 से 1850 के दशक के बीच में जो उद्योग है, जो अर्थव्यवस्था है, उसका एक तरीके का जो रूपांतरण हुआ है उसे हम औद्योगिक क्रांति कहते हैं। तो औद्योगिक क्रांति क्या होता है, सिंपल से आप समझ गए होंगे। अब देखो इसमें मिश्रित वरदान साबित हुई है, यानी कि आपको इसमें नकारात्मक और सकारात्मक दोनों ही जो प्रभाव है उसके बारे में समझाना है। तो सबसे पहले हम समझेंगे औद्योगिक क्रांति के सकारात्मक प्रभाव। कोई भी चीज आप पढ़ो तो सबसे पहले उसके सकारात्मक प्रभाव के बारे में पढ़ो। देखो औद्योगिक क्रांति की वजह से क्या हुआ कि नई नई मशीनों का आविष्कार हुआ, जिससे उत्पादन जो था उसमें मशीनों का उपयोग किया जाने लगा और जो मानव था उसे बड़े बड़े और भारी भारी कामों से छुटकारा मिलने लगा, साथ ही साथ उत्पादन में वृद्धि हुई। यानी कि देखो बहुत सारी चीजें मैंने आपको एक साथ बता दी, क्या क्या कि नई नई, एक सेकेंड, हाँ, जो भी नई मशीनें थी उनका आविष्कार हुआ, मशीनों के आविष्कार की वजह से जो उत्पादन था उसमें वृद्धि हुई और जो लोग थे उन्हें भारी कामों से छुटकारा मिल गया। औद्योगिक क्रांति जो थी इसकी वजह से यातायात हो गए, संचार की जो नए नए आविष्कार हुए वो हमने देखे, परिवहन के जितने भी तीव्रगामी संसाधन जैसे कि नहरें हो गई, रेलवे हो गई, इस ये इनका आविष्कार हुआ, एक तरीके से इनका उपयोग अधिक होने लगा, जिसकी वजह से समय और दूरी इस पे मनुष्य ने एक जीत हासिल कर ली। इस तरीके से औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप मनुष्य की जरूरत और मनोरंजन की जितनी वस्तुएं थी वो सस्ती मिलने लगी और अच्छी गुणवत्ता वाली आसानी से मिलने लगी। उद्योगों में कच्चे माल की मांग बढ़ने, देखो जब उद्योग जो है उनका विकास होगा तो सिंपल सी बात है कच्चे माल की मांग बढ़ेगी, कच्चे माल की मांग बढ़ेगी तो कृषि क्षेत्र में एक क्रांतिकारी सुधार आया, जिसकी वजह से खाद्य उत्पादन में भी वृद्धि हुई। और फिर आएगा सबसे आखिरी में बैंकिंग प्रणाली। जो भी गांव से गरीब लोग आया करते थे वो अपना अगर यहाँ पे व्यवसाय शुरू करना चाहते तो यहाँ के जो बैंक थे वो उन्हें ऋण उपलब्ध करवाया करते थे। ठीक है, तो औद्योगिक क्रांति के सकारात्मक प्रभाव आपको समझ में आ गए। अब देखो औद्योगिक क्रांति के नकारात्मक, नकारात्मक क्या होंगे? सबसे पहले देखो कि जितने भी छोटे-छोटे घरेलू और जो कुटीर उद्योग हुआ करते थे वो सभी धंधे समाप्त हो गए, क्योंकि एक जो मशीन थी वो दस व्यक्तियों का काम आसानी से करती थी, ठीक है। हाँ, दूसरा पॉइंट क्या है कि हालांकि हम ये मानते हैं कि गांव में कृषि जरूर होती थी, लेकिन उससे गुजारा करना मुश्किल था, इसलिए ग्रामीण लोगों का रोजगार की तलाश में शहर में आगमन हुआ और जब शहर में आगमन हुआ तो यहाँ पे जनसंख्या बढ़ने लगी और जनसंख्या बढ़ी तो यहाँ पे स्वास्थ्य, शिक्षा, पेयजल, आवास यानी कि रहने की समस्याएं बहुत सारी उत्पन्न होने लगी। उसके बाद उद्योगों में जो स्त्रियां थीं और जो बच्चे थे इनका अधिक शोषण हुआ करता था, जैसे उनसे जबरदस्ती काम करवाया जाता था, उस स्थिति में काम करवाया जाता था जिस स्थिति में काम करने लायक नहीं होते थे, जिसके कारण उनका स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव पड़ता था और कई बार तो ऐसे लोगों की मृत्यु भी हुआ करती थी। उसके बाद सबसे आखिरी पॉइंट है कि समाज जो था वो दो वर्गों में विभाजित हो गया। कौन सा, पहला कौन सा था, यानी कि एक मालिक वर्ग हो जाएगा और एक जो मजदूर वर्ग है एक वो हो जाएगा, इस तरीके से, ठीक है। तो औद्योगिक क्रांति जो थी इसके सकारात्मक परिणाम क्या है, ठीक है, और इसके नकारात्मक परिणाम क्या है, I hope आप समझ गए होंगे अच्छे से। सारी चीजें आपको समझ में आ रही है तो बच्चों लाइव सेशन में आप बताइए कि यस सर हमें सारी की सारी चीजें अच्छे से समझ में आ रही हैं, या फिर कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। अब देखो इसमें अथवा में क्वेश्चन क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, ये शायद अभी तक आपने पढ़ा भी नहीं होगा कि औद्योगिक क्रांति का जो विषय है वो काफी वाद विवाद का विषय रहा, स्पष्ट कीजिए। यानी कि औद्योगिक क्रांति जो है वो एक बहुत बड़े वाद विवाद का कारण है, क्यों समझो। तो एक सबसे पहले तो औद्योगिक क्रांति होती क्या है, हमने वही लिख दिया। अब देखो औद्योगिकरण की एक जो प्रक्रिया है वो धीमी थी, इसलिए इसे एक क्रांति कहना गलत है। यानी कि जो विवाद में सबसे पहला विषय वो ये है कि औद्योगिकरण जो है वो बहुत ही धीरे धीरे हुआ, तो इसे क्रांति कहना गलत है। क्योंकि देखो पहला पॉइंट क्या है कि 19वीं सदी में इंग्लैंड में कोई भी बड़ी फैक्ट्री नहीं थी, ठीक है। परिवर्तन जो था वो पूरे पूरे के पूरे देश में नहीं हुआ था, बल्कि कुछ मुख्य क्षेत्र जैसे कि लंदन हो गया, मैनचेस्टर, न्यूकासल और बर्मिंघम, सिर्फ यहीं पर ऐसे ही जो क्षेत्र थे ये चार पांच, इन क्षेत्रों में ही औद्योगिक क्रांति देखने को मिली थी, ठीक। उसके बाद यहाँ पे था कि क्या कपास या लोहा उद्योग में अथवा जो विदेशी व्यापार थे उसमें 1780 से 1820 के दशक तक जो विकास है उसे क्रांतिकारी कहा जा सकता है। यानी कि कपास जो था और जो लोहा उद्योग थे उसमें जो विकास हुआ उसे हम क्रांतिकारी विकास कह सकते हैं। कैसे कि जो नई मशीनें थी उसके कारण सूती कपड़ा उद्योग में वृद्धि हुई, जो कि एक ऐसे कच्चे माल कपास पर आधारित थी जो कि ब्रिटेन को बाहर से मंगाना पड़ता था। अब जब जो चीज आपको बाहर से मंगानी पड़ती है तो और देखो बाहर से मंगानी भी पड़ती है और वापस आप उसे बाहर बेच भी देते हो, तो क्या इसे आप कह सकते हैं कि यह औद्योगिक क्रांति है? नहीं कह सकते। अब देखो दूसरा पॉइंट उन्होंने क्या कहा कि अमेरिकी जो स्वतंत्रता संग्राम था, यानी कि अमेरिका के साथ में जब जो ब्रिटेन था उसका युद्ध हो रहा था, तो उसके दौरान जब ये स्वतंत्रता से प्राप्त हुई तब इसका जो व्यापार था अमेरिका के साथ में बाधित हो गया था, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे करके जो इसका व्यापार था वो धीरे धीरे से शुरू हुआ। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि युद्ध के बाद दोबारा से जो व्यापार शुरू हुआ इसकी वजह से जो औद्योगिक क्रांति थी वो आई थी? यानी कि देखो मशीनों की वजह से और ये व्यापार की वजह से औद्योगिक क्रांति कहना गलत होगा, ये चीज कही गई है। उसके बाद एक पॉइंट और यहाँ पे उठता है कि ब्रिटेन में जो था कि औद्योगिक क्रांति का विकास 1815 से पहले की अपेक्षा बाद में तेज हुई, यानी कि देखो काल कितना बताया गया है 1780 से 1850। तो इन्होंने क्या कहा है कि 1815 के बाद जो विकास हुआ उसे हम कह सकते हैं कि औद्योगिक क्रांति है। कैसे कह सकते हैं कि इतिहास का जो उनका मानना है कि 1760 से 1815 तक ब्रिटेन ने एक से दो काम करने की कोशिश की, यानी कि दो काम करने की कोशिश कौन कौन से, औद्योगिकरण और दूसरा यूरोप, उत्तरी अमेरिका और भारत से युद्ध लड़ना। शायद वो औद्योगिकरण में असफल रहे और उसने युद्ध लड़े थे। ब्रिटेन से जितना भी निर्यात होने वाला अधिकांश लक्ष्य स्थल था वो ब्रिटेन के आ, मतलब जितना भी लक्ष्य स्थल, जितना भी व्यापार होता था, जितने भी बंदरगाह थे, जितने भी पोत थे, वो सभी जो थे वो ब्रिटेन के हाथ से बाहर निकल गए थे। तो क्या इनकी वजह से जब वो जब वो युद्ध कर रहा था, जब उसके पास व्यापारिक क्षेत्र नहीं थे, तो क्या हम इसे औद्योगिक क्रांति कह सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। तो ये एक बात उठी। उसके बाद क्रांति के साथ में प्रयुक्त औद्योगिक शब्द आर्थिक दृष्टि में बहुत सीमित, यानी कि इस समय जो आर्थिक और औद्योगिकरण रूपांतरण हुआ उसका असर समाज पर भी हुआ, यानी कि समाज दो वर्गों में बट गया, एक तो मध्यम वर्ग और एक देहाती इलाकों वाला वर्ग, ठीक है। तो यानी कि जब औद्योगिक शब्द की हम बात करते हैं तो इसका समाज में भी गलत प्रभाव पड़ा है। एक तो वो लोग जिनके पास पैसा बहुत है वो बन गए, एक वो लोग जिनके पास पैसा नहीं है वो बन गए, ठीक है। उसके बाद थे इतिहासकार ई ए ई मसन, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि ब्रिटिश उद्योग के विस्तृत अध्ययन में इन्होंने ये कहा कि 1850 से 1914 यानी कि औद्योगिक क्रांति के बाद के समय के उन्होंने बताया कि औद्योगिक क्रांति के बाद का ये जो समय है तकरीबन 64 ईयर का ये जो समय है, इसको हम कह सकते हैं कि ये औद्योगिक क्रांति है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो अर्थव्यवस्था थी, जो समाज थी, उसकी काया पलट हुई थी और जो बड़े बड़े जो परिवर्तन थे वो यहाँ पे अधिक तेजी से हुए थे। अब देखो दोबारा से इस क्वेश्चन के आंसर को आप समझो। देखो सबसे पहले यहाँ पे क्या है कि औद्योगिक क्रांति की प्रक्रिया काफी धीमे हुई थी, ध्यान से समझना अच्छे से। औद्योगिक क्रांति की प्रक्रिया काफी धीमी हुई थी, यहाँ पे इसके पास कोई अपनी खुद की बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां नहीं थी, तो हम ये कैसे कह सकते हैं कि औद्योगिक क्रांति यहाँ पे हुई थी, और अगर हुई भी है तो सिर्फ और सिर्फ इन चार एरियो में, ठीक है। दूसरा क्या है, ये लोग कहते हैं कि ब्रिटेन के पास खुद की अपना जो सूती वस्त्र जो उद्योग थे वो भी नहीं थे, तो इन्होंने क्या किया, सूती वस्त्र जो रेशम था वो दूसरे देश से मंगाते थे, बाहर से मंगाते थे और बाहर ही बेचते थे। इनके पास सूती वस्त्र काटने के लिए मशीन नहीं थी तो उन्हें बाहर से मंगाई, तो इसके आधार पर हम नहीं कह सकते हैं। अमेरिका के साथ में जब स्वतंत्रता संग्राम हुआ तो इसका जो नॉर्थ अमेरिका था उसके साथ में व्यापार जो था बाधित हो गया था, फिर धीरे धीरे इसका व्यापार शुरू हुआ, तो युद्ध के बाद व्यापार का शुरू होना धीरे धीरे करके इसे औद्योगिक क्रांति भी नहीं कह सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद अगला आ जाता है कि पहले के ब्रिटेन में जो औद्योगिक विकास हुआ वो 1815 से पहले की अपेक्षा बाद में अधिक हुआ। ब्रिटेन जो था उसने दो काम करने की सोची, क्या? एक तो औद्योगिकरण का, एक युद्ध का। तो वो औद्योगिकरण तो कर नहीं पाया, उसने युद्ध किया, और जब युद्ध किया तो सिंपल सी बात है जितने भी व्यापारिक स्थल थे वो इसके क्षेत्र से बाहर हो गए। अब व्यापारिक स्थल बाहर हो जाएंगे तो व्यापार होगा नहीं, तो औद्योगिक क्रांति आप क्या कैसे सकते हैं। अब क्रांति के साथ में जो औद्योगिक शब्द है ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि क्रांति का मतलब होता है बड़े पैमाने पर, लेकिन यहाँ पे तो समाज में जो दो वर्ग एक तरीके से उत्पन्न हुए, कौन कौन से, जिसके पास एक दस करोड़ का पैसा है, जिसके पास एक टाइम का खाना भी नहीं है, ऐसे वर्ग पैदा हो गए। अब देखो जो इतिहासकार ए मसन ये क्या कहते हैं, औद्योगिक क्रांति के बाद का जो समय है चौसठ साल का, 1850 से 1914 का, इसको ये कहते हैं कि इसमें जो अर्थव्यवस्था, समाज की जो काया पलट हुई है, जो परिवर्तन हुए, उसे हम कह सकते हैं कि इससे ये औद्योगिक क्रांति है। समझ गए आप सभी। अब देखो आपके जो क्वेश्चन है इंग्लिश में, to what extent do you agree with the statement that the industrial revolution provide to be a mixed boon, यानी कि जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन है वो एक तरीके से मिक्स्ड बून साबित हुई है, किस तरीके से? तो सबसे पहले आपको जो है इसकी वो बता देनी है डेफिनेशन, उसके बाद जो पॉजिटिव इफेक्ट्स हैं इंडस्ट्रियल जो रिवॉल्यूशन है इसके बारे में, और ये आप जो इसमें पॉइंट ये सारे के सारे लिख देंगे। उसके बाद है negative effects of industrial revolution, तो ये सभी पॉइंट्स आप लिख देंगे। तो ये चीज आपको समझ में आ गई। अब इसी में आपका दूसरा क्वेश्चन क्या था कि the subject of industrial revolution has been the subject of much debate, यानी कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन जो सब्जेक्ट है वो एक डिबेट का कारण है। अब डिबेट किन किन आधारों पे की गई है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी पॉइंट्स, ठीक है। और यहाँ पे ये हमारा एंड होता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। सेवन में देखो यहाँ पे क्या पूछा गया है हमसे कि संयुक्त राज्य अमेरिका के जो मूल बाशिंदे थे उनको उनकी जमीन से बेदखल क्यों किया गया और उसके लिए कौन-कौन से कारण उत्तरदायी थे, ठीक है। कारण भी कह सकते हैं, यहाँ पे जो तरीके हैं ये बेसिकली यहाँ पे तरीके हैं, ठीक है, किन किन तरीकों से उन्हें वहां से हटाया गया था, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे क्यों और कारण एक ही है और उसके बाद तरीके समझेंगे। तो सबसे पहले बेदखल करना, देखो यहाँ से समझिए, ब्रिटेन और फ्रांस से कुछ ऐसे अप्रवासी जो कि अमेरिका में आए हुए थे, जो अपने ही देश में यानी कि ब्रिटेन और फ्रांस में बड़े बेटे नहीं थे, और बड़े बेटे नहीं हैं तो सिंपल सी बात है वो अपने पिता की संपत्ति को उत्तराधिकारी तो बन नहीं सकते थे, तो इसीलिए वो अमेरिका आए और अमेरिका में उन्होंने बहुत सारी जमीनें खरीदी और वो स्वयं को यहाँ पे मालिक बनाना चाहते थे। उन्होंने ऐसी फसलें उगाई जो कि यूरोप में नहीं उगाई जाती थी और उन्हें उगाकर ये मुनाफा कमाना चाहते थे। मूल बासिंदे को उन्होंने बेदखल करना बिल्कुल भी गलत नहीं समझा, क्योंकि इनके अनुसार ये जो लोग हैं वो सिर्फ और सिर्फ जो जमीन है उसका अच्छे से उपयोग नहीं करते, सिर्फ खाने के लिए उपयोग करते हैं। इनका मानना था कि मूल बासिंदे आलसी हैं, इसलिए ये बाजार उत्पादन हेतु शिल्प, अपना जो शिल्प कौशल है उसका उपयोग नहीं कर सकते हैं। ये लोग अच्छे से अंग्रेजी, अंग्रेजी जो होता है, टंकी कपड़े जो होते हैं उससे पहनते नहीं है, एक तरीके से यूरोपीय कपड़े नहीं पहनते हैं। कुल मिलाकर ये लोग कहते थे कि ये लोग जो है वो मर खपने लायक है इस तरीके से।
ठीक है, तो सबसे पहले तो इसकी शुरुआत कैसे कर देंगे कि ब्रिटेन और फ्रांस से जो लोग छोटे बच्चे थे, छोटे बेटे थे, वो वहाँ पर उत्तराधिकारी नहीं बन पाए। वो अमेरिका में अपना एक मालिकाना हक जताना चाहते थे। साथ ही साथ ये लोग ऐसी फसलें उगाना चाहते थे जो यूरोप में नहीं उगाई जाती थी, जिससे यूरोप में बेच कर मुनाफा कमा सकें। और ये जो मूल बाशिंदे थे उन्हें बेदखल करना गलत नहीं मान सकते थे। क्यों? क्योंकि मतलब गलत नहीं मानते थे। क्यों? क्योंकि उनके अनुसार ये जमीन का सही से उपयोग नहीं कर सकते और जो अवधारणा है उसके बारे में लिख देंगे। अब बात करते हैं कौन कौन से तरीके इन्होंने अपनाए थे। तो देखो, संयुक्त राज्य अमेरिका ने सबसे पहले अपनी बस्तियों का विस्तार करना शुरू किया था। जमीनों की बिक्री समझौते पर दस्तखत कराने के बाद मूल निवासियों को वहां से हटने के लिए प्रेरित या फिर बाध्य किया। ये यानी कि जो अमेरिका था उसने क्या किया था कि संयुक्त राज्य अमेरिका ने अपनी जो बस्तियां थी उनको धीरे धीरे क्या, क्या किया, विस्तार करना शुरू किया। जमीनों की जो बिक्री थी, यानी कि जमीनों को खरीदते समय, दस्तखत कराते समय मूल निवासियों को वहां से हटने के लिए प्रेरित किया और बाध्य किया। जमीनों के बदले जो मूल निवासी थे उन्हें कीमतें जो दी जाती थी, पैसा दिया जाता था, वो काफी कम होता था, या फिर उनकी जमीन को धोखे से ले लिया जाता था, या फिर पैसा ही नहीं दिया जाता था। एक कबीला था चिरोकी, इसको हटाने के लिए अमेरिकी फौज का उपयोग करना पड़ा था। ये एक उदाहरण है। कई बार जो थे वो इन्हें स्थायी, यानी कि देखो जो मूलनिवासी थे उन्हें कई बार हटा भी दिया जाता था और कई कुछ आ, कुछ अलग अलग जगह पे उन्हें जमीन दे भी जा दे भी दी जाती थी। लेकिन अगर किसी को गलती से पता चल गया कि यहाँ पे कोई खनिज मिला है, जैसे कि सीसा, सोना या तेल, कोई खनिज मिला है, तो उसे फिर से उस जगह से बेदखल होना पड़ता था। मूल निवासियों को एक कैद खाने में बंद करके रखा जाता था, जिसे हम रिजर्वेशन कहते हैं। इस तरीके से तो आपको समझ में आ गया कि मूल निवासियों को बेदखल करना कैसे होता है और कौन कौन से तरीके अपनाए गए थे। आप समझिए आप इसे इंग्लिश में, तो इंग्लिश में आएगा why were the original inhabitants of the United States evicted from their land, what were the reasons responsible for that. तो सबसे पहले आप लिख देंगे कि वो क्या है और उसके बाद कौन कौन से वे थे, इस तरीके से। अब देखो आता है हमारा सेक्शन नंबर सी, इसमें आपके स्रोत आते प्रश्न है। सबसे पहला स्रोत है आपका फुकुजावा युकिची का। देखो पढ़ते हैं, इनका जन्म एक गरीब समुदाय परिवार में हुआ। इनकी शिक्षा नागासाकी और ओसाका में हुई। इन्होंने डच और पश्चिमी विज्ञान पढ़ा और बाद में अंग्रेजी भी। 1860 में वे अमेरिका में पहले जापानी दूतावास के दूतावास में अनुवादक के रूप में गए। इन्होंने सॉरी इस इससे इन्हें यहाँ पे जो पश्चिमी जो विचार थे उस पर किताब लिखने का बहुत मौका मिला। उन्होंने अपने विचार क्लासिकी नहीं बल्कि बोलने चालने के अंदाज में लिखे थे। यह कविता बहुत ही लोकप्रिय हुई। इन्होंने एक शिक्षा संस्थान स्थापित किया जो आज के विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है। ठीक है, केओ के विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है। वे मेरुकुसा संस्था के मुख्य सदस्यों में से एक थे। ये संस्था पश्चिमी शिक्षा का प्रचार करती थी। आपकी सॉरी इन्होंने अपनी एक किताब ज्ञान के लिए प्रोत्साहन यानी कि गाकुनोन ने सुमसे, ठीक है, सॉरी सुसमे, उन्होंने जापान ज्ञान की कड़ी आलोचना की। जापान के पास प्राकृतिक दृश्यों के अलावा गर्व करने के लिए कुछ भी नहीं है। उन्होंने आधुनिक कारखानों व संस्थाओं के अलावा पश्चिम के सांस्कृतिक सारतत्व को बढ़ावा दिया। उन आ, उनके मुताबिक सभ्यता की आत्मा उसके जरिए एक नया नागरिक बनाया जा सकेगा। इस इनका एक सिद्धांत था, स्वर्ग ने इंसान को इंसान के ऊपर नहीं बनाया है, ना ही इंसान के नीचे बनाया है। तो इस तरीके से ये क्या है, फुकुजावा युकिची का आपका एक स्रोत है। अब देखो इसके क्वेश्चन आंसर देखते हैं कौन कौन से हैं। तो क्वेश्चन आंसर एक ही साथ मैं आपको दिखाता हूँ। देखो क्वेश्चन सबसे पहला है कि फुकुजावा युकिची जो है वो जापान के किस काल के बुद्धिजीवी है। अब ये देखो एक चीज मैं आपको समझा देता हूँ, जो भी आपका सोर्स बेस्ड क्वेश्चन होगा याद रखिएगा, यानी कि जो भी आपका स्रोत आधारित प्रश्न होगा, ये जरूरी नहीं है कि जो भी आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो सारे के सारे इसी में से होंगे। हालांकि एक हो सकते हैं, दो हो सकते हैं, लेकिन एक जो क्वेश्चन है वो उस स्रोत से हमेशा अलग होगा, याद रखिएगा, एक क्वेश्चन हमेशा अलग होगा। अब देखो पहला क्वेश्चन क्या है हमारा यहाँ पे कि फुकुजावा युकिची जापान के किस काल के बुद्धिजीवी हैं, तो वो किस काल के? मेजी काल के। मेरुकुशा क्या था? तो मेरुकुशा एक संस्था है। जापान, ठीक है, मेरुकुशा क्या है? एक संस्था है, मतलब कि जापान को अपने में से एशिया को निकाल फेंकना चाहिए। यानी कि इसका मतलब ये है कि जापान के अंदर जितने भी एशिया के गुण हैं, जो नियम है, उसे अपने देश से निकाल देने चाहिए और अपने जो कारखाने हैं, जो संस्था हैं, उसके अलावा पश्चिम के जो सांस्कृतिक सारतत्व हैं, यानी कि सांस्कृतिक जो उनके नियम है उसको अपनाना चाहिए, और ये सभ्यता की आत्मा है जिससे एक नया नागरिक बनाया जा सकेगा। तीसरा है जापान की भौगोलिक स्थिति का वर्णन कीजिए। अब देखो जापान की भौगोलिक स्थिति भी इसमें नहीं है, तो जापान क्या है? एक द्वीप श्रृंखला वाला देश है। होसु, क्योशु, शिकोकु, होकाइडो बहुत ही सक्रिय भूकंप क्षेत्र है, अधिकतर संख्या जापानी है, पशुपालन की परंपरा नहीं है, चावल एक बुनियादी फसल है। इस तरीके से तो आपको समझ में आ गया, आप इसका आंसर जो है इस तरीके से लिख देंगे। तो ये फुकुजावा युकिची के बारे में समझ में आ गया होगा। अब देखो यहाँ पे अगला आता है आपका इंग्लिश में, तो फुकुजावा युकिची के बारे में ये आपके जो स्रोत है वो देख सकते हैं आप सभी, ठीक है। अब क्वेश्चन जो है आपके तीनों क्वेश्चन और आंसर एक ही बार में आप यहाँ से देख सकते हैं। Question number first, second, third, answer number first, second and third, इस तरीके से। अब आ जाते हैं सेकंड पे। सेकंड है वाशिंगटन इरविन का। अब वाशिंगटन इरविन के बारे में क्या है कि जिन इंडियंस की असली जिंदगी को देखने का मुझे मौका मिला, वे कविताओं में वर्णित अपने रूप, रूप से काफी भिन्न है। यह सच है कि गोरे लोग जिनकी नीयत पर भरोसा नहीं करते और जिनकी भाषा नहीं समझते, वे संगत में रहने पर वे काफी कम बोलते हैं, पर परिस्थिति वैसी ही हो तो गोरा आदमी, गोरा आदमी भी उन्हीं की तरह अल्पभाषी हो जाता है। ये इंडियंस जब अपनों के बीच होते हैं तो वे नकल उतारने की उस्ताद साबित होते हैं और गोरों की नकल उतार कर वे अपना खूब मनोरंजन करते हैं। वही गोरे जो समझते हैं कि इंडियंस को वे अपनी भव्यता और गरिमा से गरिमा के प्रति गहरे आदर भाव से ओतप्रोत कर चुके हैं। गोरे लोग गरीब इंडियंस के साथ कैसे पेश आते हैं, मैं इसका साक्षी हूँ। मानो उनमें और जानवरों में बहुत कम फर्क है। अब देखो इसके आंसर, क्वेश्चन और आंसर। पहला क्वेश्चन क्या है, लेखक ने इंडियंस की जिंदगी के बारे में क्या बताया। तो देखो लेखक जो है वो कहता है कि कविताओं में वर्णित जो इंडियंस की स्थिति है वो असल जिंदगी से काफी अलग है। इंडियंस जो है वो गोरों की भाषा वो नहीं समझ सकते हैं और ये गोरे जो है मतलब गोरों के सामने कम बोलते हैं, लेकिन जब ये अपनों के सामने होते हैं तो ये गोरों की नकल उतार के उनका मजाक उड़ाते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या है, मूल निवासियों की परंपरा की विशेषताएं बताओ। देखो मूल निवासियों के बारे में यहाँ पे कोई क्वेश्चन है ही नहीं, लेकिन आपके चैप्टर से संबंधित है तो यहाँ पे पूछ लिया गया है। तो मूल निवासियों जो उनकी विशेषताएं हैं, परंपरा की विशेषताएं, ये क्या क्या हो सकती हैं, देखते हैं भाई। मूल निवासियों के संबंध में देखो ये जो है वो अपनी जमीन पर कभी भी अपना मालिकाना हक नहीं जमाते हैं। ये जमीन से सिर्फ उतना ही उगाते हैं जितना वे खा सकें। ये लोग धरती को पढ़ सकते हैं, हालांकि लिख नहीं सकते लेकिन पढ़ सकते हैं। जलवायु, तूफान, वर्षा, भूकंप आदि के बारे में ये पहले से पता चल जाता। भाषाएं तो यहाँ पे बहुत बोली जाती थी, लेकिन लिखी हुई भाषा में एक भी नहीं मिली। औपचारिक संबंध, दोस्तियां कायम करना और उपहार को आदान प्रदान करना, ये यहाँ की एक परंपरा बनी हुई थी। ठीक है, ये चीज समझ में आ गई। अब देखो तीसरा क्वेश्चन क्या है कि यूरोपीय लोगों के उत्तरी अमेरिकी लोगों के लिए क्या विचार थे। तो इनके विचार कुछ इस तरह थे, वे आलसी हैं इसलिए बाजार हेतु उत्पादन करने में शिल्प कौशल का इस्तेमाल नहीं करते हैं। अंग्रेजी सीखने, ढंग के कपड़े, जिसका मतलब था यूरोपीय जैसे कपड़े पहनने की उनकी दिलचस्पी नहीं है। कुल मिलाकर ये कहना कि ये सिर्फ और सिर्फ मर खपने लायक हैं। तो आपने एक चीज नोटिस की कि यहाँ पे जो आपके दो क्वेश्चन पूछे गए, पहला और नहीं, पहला नहीं, जो एक ही क्वेश्चन नंबर दूसरा है इसे हटा देता हूँ। एक है आपका क्वेश्चन नंबर जो दूसरा है और क्वेश्चन नंबर तीसरा, ये आपका इस पैसेज से संबंधित ही नहीं है बल्कि उस चैप्टर से संबंधित है। तो आपके जितने भी क्वेश्चन होंगे वो हमेशा नहीं जरूरी है कि इसी से आएंगे, याद रखिएगा। अब इंग्लिश में देखो वाशिंगटन इरविंग के बारे में, तो आप जो इस तरीके से देख सकते हैं और क्वेश्चन आंसर जो है वो मैं आपको यहाँ पे नीचे दिखा देता हूँ, ये पढ़ लीजिए और क्वेश्चन आंसर आपके सामने ये रहे। तो इस तरीके से आप इसे समझ सकते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा और आंसर पहला, दूसरा और तीसरा। समझ में आ गया आप सभी को। अब आ जाओ नीचे सेक्शन नंबर डी पे, यहाँ पे है मैप बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है, दो मार्क्स का हमारा है section number D. Question number दस है कि विश्व के दिए गए मानचित्र पर उपयुक्त प्रतीक के साथ पता लगाएं और चिन्हित करें। दृष्टिबाधित बच्चे सिर्फ नाम लिखेंगे। क्या है कि किसी एक त्रिकोणीय व्यापारिक देश को चिन्हित करो। अब देखो त्रिकोणीय व्यापारिक क्षेत्र देशों में कौन कौन से हैं, ब्रिटेन है, चाइना है और इंडिया है। अब इन तीनों में से आपको किसी एक को चिन्हित करना है और ऑस्ट्रेलिया की राजधानी, वो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है उसे आपको चिन्हित करना है। तो देखते हैं भाई, यहाँ पे देखो मैंने दो मैप लगाए हुए, एक है ब्रिटेन, मतलब कि त्रिकोणीय व्यापार से संबंधित है, तो एक ब्रिटेन को मैंने यहाँ पे लगा दिया है, और एक चीन, चीन तो आपको आपको पता है ब्रिटेन यहाँ पे है। अब देखो आप चाहें तो इसमें इंडिया जो था ये भी लगा सकते थे। अब दूसरा क्या बताया था इसने, दूसरा है ऑस्ट्रेलिया की राजधानी, तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा, ठीक है। कैनबरा कहाँ पे है? यहाँ पे ये नीचे की साइड है, यहाँ पे कैनबरा, ठीक है। कैनबरा यहाँ पे नीचे की साइड है बिल्कुल यहाँ पे। अब देखो पूछ सकता है कि ऑस्ट्रेलिया में पर्थ कहाँ है, सिडनी कहाँ है, तो सिडनी कैनबरा के ठीक थोड़ा सा ऊपर है और पर्थ बिल्कुल इस साइड है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है मैप भी समझ सकते हैं। आई होप आपको सारी चीजें अच्छे समझ में आ गई होंगी। तो इस तरीके से आज का हमारा जो question paper था वो यहाँ पे खत्म होता है। एंड आई होप गाइस कि आज का ये जो वीडियो था वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा और जितने भी आपके क्वेश्चन थे मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश की है एंड आई होप कि आपको अच्छे समझ में भी आया होगा। गाइस वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें अपने सभी दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है, क्योंकि ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको हमारे चैनल पे और भी मिलने वाले। तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में बताओ कि यस सर हमें सारे के सारे चीज़ें जो है, सारे पॉइंट जो है, सारे क्वेश्चन जो है वो अच्छे से समझ में आ चुके हैं। तो मिलेंगे हम आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहें और अपनी एग्जाम की अच्छे से तैयारी कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।